हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट इंडिया जीके क्लास की भारत दर्शन श्रृंखला के अंतर्गत कर्नाटक राज्य के बारे में। इस वीडियो में कर्नाटक राज्य से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एवं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर हम डिस्कस करने वाले हैं। सभी पॉइंट्स एवं क्वेश्चंस आगामी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी है, तो वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा क्योंकि इसमें मिलने वाली है आपको कर्नाटक राज्य से संबंधित सभी जानकारियां। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। सबसे पहले हम जानेंगे कर्नाटक के नाम के बारे में। देखिए, कर्नाटक राज्य का जो पहला नाम है, यानी इसको कर्नाटक को कर्नाटक से पहले किस नाम से जाना जाता था, सबसे पहला पॉइंट यही है। तो याद रखना है कि जब हम, हमारा देश आज़ाद हुआ, आज़ाद होने के बाद में कर्नाटक स्टेट बना, तो उस समय इसको मैसूर के नाम से जाना जाता था। फिर उसके बाद में क्या होता है कि मैसूर राज्य अधिनियम 1973 के तहत 1 नवंबर 1973 को इसका नाम बदलकर क्या किया गया था, कर्नाटक किया गया था। ये बात आपको याद रखनी है। तो यानी हम कह सकते हैं कि 1973 ईस्वी तक कर्नाटक को मैसूर के नाम से जाना जाता था। कर्नाटक नाम का जो उद्भव है वो कुरुनाडु से हुआ है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है भव्य उच्च भूमि। अगर आपसे कोई पूछ ले कि कर्नाटक का शाब्दिक अर्थ क्या होता है तो आपको बता देना है भव्य उच्च भूमि होता है। क्यों होता है? क्योंकि कर्नाटक शब्द की उत्पत्ति कुरुनाडु शब्द से हुई है। बात करते हैं नेक्स्ट अगले पॉइंट्स की कि कर्नाटक राज्य की राजधानी क्या है। देखिए, कर्नाटक राज्य की राजधानी है बेंगलुरु। अगर जिले की बात की जाए तो कर्नाटक राज्य में 31 जिले हैं। यहाँ का जो विधानमंडल है वह द्विसदनीय है, यानी विधानसभा भी है, यहाँ पर विधान परिषद भी है। तो याद रखना है कि विधानसभा सीटें यहाँ पे 224 है और विधान परिषद सीटें कितनी है, 75। बात करें लोकसभा सीटों की तो लोकसभा सीटें यहाँ पे 28 हैं और राज्यसभा सीटें कितनी हैं, 22 हैं। अगर हम बात करें कि कर्नाटक राज्य का जो राजकीय पशु है वह हाथी है, राजकीय पक्षी इंडियन रोलर है, राजकीय फूल कमल है और राजकीय वृक्ष चंदन है और राजकीय प्रतीक गेंडा वेरुंडा है और यहाँ की जो भाषा है वो कन्नड़ है। ठीक है, ये बात याद रखनी है। ये बेसिक जानकारी हो गई कर्नाटक राज्य से संबंध में। अब बात करते हैं कर्नाटक राज्य से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों पे। हमने स्टेप बाय स्टेप इस क्वेश्चनों के माध्यम से, प्रश्नों के माध्यम से संपूर्ण कर्नाटक की जानकारी को यहाँ पे प्रोहित किया है। देखिए, हम बात करते हैं पहले क्वेश्चन की कि कर्नाटक राज्य की सीमा कितने राज्यों से लगती है। तो आपको बता दें कर्नाटक राज्य की सीमा छह राज्यों से लगती है। छह राज्यों में आते हैं गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, केरल। ठीक है, और बात करें हम इसके पश्चिमी हिस्से की तो पश्चिम, पश्चिम में क्या है, अरब सागर लगता है। ये बात याद रखनी है। यानी ये छह राज्यों की सीमा लगती है और अरब सागर की क्या लगती है, सीमा लगती है कर्नाटक राज्य से। ये बात आपको याद रखनी है।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि कर्नाटक राज्य का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो आपको बता दें कर्नाटक राज्य का सबसे बड़ा शहर है बेंगलुरु। अगर बात करें नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि कर्नाटक राज्य का सबसे बड़ा जिला कौन सा है, तो सबसे बड़े जिले की अगर बात करें तो सबसे बड़ा जिला है गुलबर्गा। ठीक है, ये बात याद रखनी है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में देखते हैं कि भारत का इलेक्ट्रॉनिक नगर, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि भारत का इलेक्ट्रॉनिक नगर और बागों का शहर किसे कहते हैं, तो याद रखना है बेंगलुरु को कहते हैं, जो कर्नाटक राज्य की क्या है, राजधानी है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि भारत की सिलिकॉन सिटी किसे कहते हैं, तो आपको बता दें कि भारत की जो सिलिकॉन सिटी है वो बेंगलुरु को ही कहते हैं। तो याद रखना यहाँ पे जो बेंगलुरु है इसके कई नाम मिलेंगे आपको। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत का अंतरिक्ष नगर यानी स्पेस सिटी किसे कहते हैं, तो बेंगलुरु को ही कहते हैं। अब यहाँ पे आपको हमने बेंगलुरु से संबंधित कई नाम बताए, आपको याद रखना है कि अगर पूछ ले भारत का इलेक्ट्रॉनिक नगर बेंगलुरु, बागों का शहर बेंगलुरु, सिलिकॉन सिटी बेंगलुरु, अंतरिक्ष नगर यानी स्पेस सिटी बेंगलुरु। ठीक है, अगर आपसे पूछ ले कि सिलिकॉन स्टेट, सिलिकॉन स्टेट भी किसको कहते हैं, कर्नाटक को कहते हैं, ये बात याद रखनी है। यहाँ पे अगर सिटी की जगह स्टेट दे दे तो भी कर्नाटक आपको बताना है। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि कर्नाटक के किस शहर को कर्नाटक का रत्न कहते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट है, कर्नाटक का रत्न किसे कहते हैं, तो याद रखना है मैसूर को कहते हैं। ठीक है, ये बात याद रखनी है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि एक राज्य और कई दुनिया के नाम से प्रसिद्ध भारतीय राज्य कौन सा है, तो कर्नाटक है। कर्नाटक पूरे विश्व में एक राज्य और कई दुनिया के नाम से फेमस है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि कर्नाटक का कौन कौन सा शहर सितंबर अक्टूबर के महीने में चलने वाले दशहरा उत्सव के लिए प्रसिद्ध है? इंपॉर्टेंट है, मैसूर शहर कर्नाटक का है और ये अपने दशहरा उत्सव के लिए क्या है, काफी फेमस है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में स्थित विश्व प्रसिद्ध गोमतेश्वर जो 18 मीटर की विशाल प्रस्तर प्रतिमा का निर्माण किसने करवाया था? तो याद रखना है, यहाँ पे समझने वाली बात है कि कर्नाटक में एक श्रवणबेलगोला नामक स्थान है, यहाँ पे एक मूर्ति है गोमतेश्वर नाम की जो 18 मीटर ऊंची है और एक ही पत्थर को काट के बनाई गई है। और इस मूर्ति का जो पत्थर की मूर्ति है, पत्थर की प्रतिमा है, इसका निर्माण किसने करवाया था? तो इसका निर्माण करवाया था गंग वंश के मंत्री चामुंड राय ने करवाया था। अब देखिए श्रवणबेलगोला काफी फेमस स्थान है, यहाँ पे याद रखना है कि जो मौर्य वंश के संस्थापक थे चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य ने भी श्रवणबेलगोला में ही संलेखना विधि के माध्यम से अपने प्राणों का क्या किया था, त्याग किया था। और ये गोमतेश्वर की जो मूर्ति है ये भगवान बाहुबली से संबंधित है, याद रखना है। बाहुबली जो जैन तीर्थ करते प्रथम तीर्थकर ऋषभदेव, उनके पुत्र थे बाहुबली, और ये बाहुबली से संबंधित है। ठीक है, यहाँ पे प्रतिवर्ष क्या होता है, महामस्तकाभिषेक नामक कार्यक्रम होता है, ये बात आपको याद रखनी है।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि मिताक्षरा के लेखक और सुविख्यात न्यायशास्त्री विज्ञानेश्वर, बहुत फेमस है ये विज्ञानेश्वर है, इन्होंने मिताक्षरा नामक पुस्तक लिखी थी। इनके जो लेखक हैं वो कहाँ के निवासी थे? तो याद रखना है कल्याण के निवासी थे, कर्नाटक राज्य में पड़ता है। आपने पढ़ा होगा कल्याणी के चालुक्य, ये भी कर्नाटक राज्य से संबंधित थे, याद रखना है। कल्याणी के चालुक्य, बादामी के चालुक्य, आप इतिहास में पढ़ते हो, इन सभी चालुक्यों का जो संबंध है वो किससे था? कर्नाटक राज्य से था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत में हिंदुओं के पवित्र चार पीठों में से एक श्रृंगेरी पीठ किस राज्य में अवस्थित है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक राज्य में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे विशाल गुंबज है, तो विश्व का सबसे जो विशाल गुंबज है वो है बीजापुर का गोल गुंबज। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि बीजापुर के गोल गुंबज का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका सही आंसर है मोहम्मद आदिल शाह ने करवाया था, दाबुल के याकूत से, ठीक है, ये बात याद रखनी है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए कि विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा किन खानों से निकला था? तो इसका सही आंसर है गोलकुंडा की खान से निकला था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि महान विजयनगर साम्राज्य के अवशेष कहाँ अवस्थित हैं? तो इसका सही आंसर है हम्पी से। हम्पी जो बेल्लारी जिले में कर्नाटक में पड़ता है, ठीक है, कर्नाटक का बेल्लारी जिला है, यहाँ पर विजयनगर साम्राज्य के अवशेष मिले हैं हम्पी नामक स्थान पर। और हम्पी क्या थी? विजयनगर साम्राज्य की क्या थी? राजधानी थी। और वर्तमान में हम्पी को यूनेस्को की विश्व धरोहर की सूची में भी शामिल किया गया है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी, मैंने अभी बताया है हम्पी है, कर्नाटक बेल्लारी जिले में पड़ती है और तुंगभद्रा नदी के तट पर थी। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको याद रखना है कि हम्पी किस नदी के किनारे बसा हुआ था? तुंगभद्रा नदी के किनारे। किसकी राजधानी था? विजयनगर साम्राज्य की राजधानी था। और विजयनगर साम्राज्य कहाँ पड़ता है वर्तमान में अगर आप देखें तो कर्नाटक के बेल्लारी जिले में ये हम्पी अवस्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए कि विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही आंसर है हरिहर व बुक्का, दो भाई थे, इन दोनों ने मिलकर विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि कौन से युद्ध में विजयनगर साम्राज्य का अंत हो गया था? तो तालीकोटा के युद्ध में वो विजयनगर साम्राज्य का अंत हो गया था और ये 1565 ईस्वी में हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि हम्पी स्मारक कर्नाटक के किस जिले में अवस्थित है? अभी बताया है बेल्लारी जिले में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला देखिए कि किस वर्ष हम्पी के स्मारक समूहों को विश्व धरोहर के रूप में शामिल किया गया था? तो अभी मैंने बताया था कि हम्पी के स्मारकों को यूनेस्को ने विश्व धरोहर की सूची में शामिल कर लिया है और कब किया था? 1986 में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैसूर का शासक था। इनके पिता थे हैदर अली। हैदर अली ने मैसूर में अपने साम्राज्य की स्थापना की थी और उनके पुत्र हुए थे टीपू सुल्तान। और टीपू सुल्तान अपनी वीरता के लिए काफी फेमस हुए। इन्होंने अंग्रेजों से काफी लोहा लिया और अपने सल्तनत को झुकने नहीं दिया। टीपू सुल्तान की अगर हम बात करें राजधानी की, तो टीपू सुल्तान की जो राजधानी है वो श्रीरंगपट्टनम है।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस एकमात्र कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी? तो याद रखना बेलगांव अधिवेशन की की थी, 1924 में हुआ था, ये कर्नाटक में अवस्थित है बेलगांव। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि कुद्रेमुख लौह खनन क्षेत्र किस राज्य में अवस्थित है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक राज्य में अवस्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि कुद्रेमुख खानों का लौह अयस्क कहाँ से निर्यात होता है? तो इसका सही आंसर है मैंगलोर से निर्यात होता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भद्रावती लौह इस्पात का इस्पात कारखाना कहाँ है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक में है, 1923 में बनाया गया था, याद रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ अवस्थित है? इसका सही आंसर है कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात जोग यानी गरसोपा जिसको जानते हैं कहाँ अवस्थित है? यह भी कर्नाटक में अवस्थित है, शरावती नदी के तट पर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भारत का 85% कच्चा रेशम किस राज्य में उत्पादित होता है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि भारत का 59% कॉफी किस राज्य में उत्पादित होता है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि कौन सा राज्य सर्वाधिक चंदन की लकड़ी का उत्पादक राज्य है? यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गई है टाइपिंग में, ये याद रखनी है इस जगह पे। यहाँ पे है कौन सा राज्य सर्वाधिक चंदन की लकड़ी का उत्पादक राज्य है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भारत का पहला ऐसा राज्य जहां पे पन बिजली संयंत्र स्थापित किए गए, तो इसका सही आंसर है कर्नाटक। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है एशिया का पहला जल विद्युत संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो याद रखना है कावेरी नदी के तट पर शिव समुद्रम परियोजना में किया गया था, शिव समुद्रम बांध पर, और ये कर्नाटक में किया गया था 1902 में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि देश का पहला हरे भरे मैदान वाला अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ बनाया गया है? तो ये देवनहल्ली में बनाया गया है, जो बेंगलुरु कर्नाटक में अवस्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जिसको हम इसरो की कहते हैं, जिसकी फुल फॉर्म होती है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका सही आंसर है बेंगलुरु में है, कर्नाटक में है, और इसरो की जो स्थापना है वो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को की गई थी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि भारतवर्ष का सबसे बड़ा सभा भवन श्री षणमुखानंद हॉल कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर है बेंगलुरु में अवस्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिएगा कि नागरहोल नेशनल पार्क किस राज्य में अवस्थित है? इंपॉर्टेंट है, ये पूछे जाते हैं, दोनों नेशनल पार्क हैं तो याद रखना है नागरहोल जो नेशनल पार्क है वो कर्नाटक में अवस्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि बांदीपुर नेशनल पार्क किस राज्य में अवस्थित है? तो इसका भी सही आंसर है कर्नाटक राज्य में अवस्थित है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि एचएमटी ने जापान की सिटीजन कंपनी के सहयोग से भारत की सबसे विशाल घड़ी स्थापित की थी, तो याद रखना सबसे विशाल घड़ी स्थापित की है बेंगलुरु में।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिएगा कि कोजेंट्रिक्स विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक में अवस्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक सोना उत्पादन करता है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक। अगला क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य में कोलार व हुट्टी की सोने की खानें अवस्थित हैं? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक में अवस्थित है। कोलार की खानें व हुट्टी की खानें ये सोने के लिए प्रसिद्ध हैं और ये कर्नाटक राज्य में अवस्थित हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि लिंगायत या वीर शैव समुदाय का संबंध किस राज्य से है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक राज्य से है। और लिंगायत या वीरशैव समुदाय के जो संस्थापक हैं वो थे बासवन्ना। अगर आपसे कोई पूछ ले कि लिंगायत संप्रदाय के संस्थापक कौन थे, बासवन्ना थे, याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी। वे दो राज्य कौन से हैं जिनमें लौटते हुए मानसून के दौरान प्राय चक्रवात आते हैं? तो वो दो राज्य हैं कर्नाटक और केरल। और ये बात याद रखनी है, इन चक्रवातों के दौरान जो वर्षा होती है उसको चेरी ब्लॉसम कहते हैं। कर्नाटक और केरल में चेरी ब्लॉसम कहा जाता है, चेरी ब्लॉसम कहा जाता है, ये बात याद रखनी है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि किस नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात अवस्थित है? तो इसका सही आंसर है कावेरी नदी पर अवस्थित है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट को क्या कहा जाता है? तो याद रखना है सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि स्त्री पुरुष अनुपात को संतुलित करने और गरीब परिवारों को नैतिक संबल प्रदान करने के लिए भाग्य लक्ष्मी योजना कहाँ पे शुरू की गई है? तो याद रखना है कर्नाटक में शुरू की गई है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि यक्षगान किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? इंपॉर्टेंट है, कर्नाटक का प्रमुख लोक नृत्य यक्षगान। इसके अलावा कर्नाटक में कुनीता, कुर्गा और लांबी ये कर्नाटक के अन्य प्रमुख नृत्य भी हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिएगा कि प्रसिद्ध वृंदावन गार्डन किस राज्य में अवस्थित है? इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है एग्जाम में कि वृंदावन गार्डन कहाँ पे है, तो याद रखना कर्नाटक में है ये। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि भारत की पहली कन्नड़ फिल्म कौन सी थी? तो भारत की पहली कन्नड़ फिल्म थी सती सुलोचना। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि कर्नाटक के पहले व्यक्ति जिन्हें भारत रत्न सम्मान प्राप्त हुआ था, तो पहले व्यक्ति थे विश्वेश्वरैया। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि कर्नाटक की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो इसका सही आंसर है मुलियनगिरी, कर्नाटक की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। अब बात कर लेते हैं कर्नाटक राज्य से संबंधित कुछ करंट अफेयर्स के क्वेश्चनों पर। देखिए पहला क्वेश्चन हम देखते हैं कि विश्व का पहला परिवार नियोजन क्लिनिक किस राज्य में खोला गया है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि कोप्पल टॉय क्लस्टर जो भारत का पहला निर्माण क्लस्टर है किस राज्य में अवस्थित है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भारत के पहले digital water data bank aquarium का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो उसका सही आंसर है कर्नाटक में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिएगा कि रिन्यू पावर ने भारत का पहला three X platform wind turbine generator यानी डब्ल्यू टी जी, डब्ल्यू टी जी किस राज्य में स्थापित किया है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक में।
अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भारत की पहली मेथेनॉल से चलने वाली बसों की शुरुआत सर्वप्रथम कहां की गई है? तो इसका सही आंसर है बेंगलुरु, कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन है कि तटीय पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भारत का पहला मरीना कहां बनाया जाएगा? तो इसका सही आंसर है बिंदूर, कर्नाटक में मनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला थ्री डी पोस्ट ऑफिस किस राज्य में बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है कर्नाटक में। ये थे कर्नाटक राज्य से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों में। आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि ऐसे कंटेंट मैं आपके लिए लाता रहता हूं। फिर मिलूंगा नेक्स्ट अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय।